अलो फ्रेंड फिर से स्वागत है मेरा चैनल को देखने के लिए फ्रेंड आज हम सिखें के सार्फ माइनर काड कैसे बजाएंगे हम जब देखेंगे तीन उंगलिया होता है कौड बाजाने में जब तीन उंगलिया होता है तीन उंगलिया में बीच वाल उंगली को हम left side खुमाएंगे एक ही half note को खुमाएंगे वो हो जाएगा minor card तब हम यहाँ शुरू करेंगे सार्फ कर्ट से शुरू करेंगे और बीच वाला उंगले को हम लैपसाइड कुमाएगे वह हो जाएगा हमारा सार्फ माइनर काड और पहले से बोल देता ह CA करड में हो या सार्फ माइनर करड में हो में उसमें e और b ये दोनों का pourrait दोनों VS disciple चलिए फिर आज देखेंगे हम सार्फ माइनर कड के से बजाएंगे हम सिख गए ये था सी सार्फ की ये हो गया एफ ये हो गया जी सार्फ बीच वाला उंगली को हम हाप नोट लेप्ट साइड गुमाने से वो माइनर कड हो जाते हैं यह हो गया हमारा सी सार्फ माइनर उसके बाद डी सार्फ माइनर यह हो गया डी यह अपना डी सार्फ कोड है डी सार्फ को माइनर कैसे किया जाएगा वही बीच वाला उंगली को लेट साइड गुमा देना है बीच में था जहां था half not left side घुमा देना है यह हो गया डी sharp minor chord उसके बाद डी के बाद E आता है यह E का नहीं है F का है F sharp यह हमारा F sharp chord F sharp chord का भी same rhythm में हमारा बीजवाला उंगली को left side घुमा देंगे यह हो गया हमारा F sharp minor chord अब G sharp ये हो गया जी सर्फ मीडिल उंगली को हम चेंज करते हैंगे लेप साइड ये लेप साइड चेंज किया गया है इसमें कौन आ रहा है कि हम लोग को ये जी सर्फ माइनल को मिल गया अब एसर्फ माइनर कैसे आएंगे एसर्फ आगया यहां डी आगया एफ आगया एसर्फ डी एफ आगया वो बीच वाला उंगली को ही फिर से दूबरा रिप्लेस करना है कहां कि लेट साइड में हो गया यहां रखने से हमको कि एसर माइनर हो गया तो हमको एका सर्फ माइनर को ड्बी नहीं है कि बीका भी सर्फ माइनर कोड नहीं है Si-saf E-g-saf E-g-saf ये होगिया हमारा Si-saf minor chord D-saf minor D-saf ये होगिया हमारा D-saf minor chord अब आगर जाएंगे F-saf minor chord F-Surf, A, उसके बाद C-Surf F-Surf, A, C-Surf यह होगे हमारा F-Surf Minor Chord G-Surf Minor G-Surf, B, D-Surf G-Surf, B, D-Surf यह होगे हमारा G-Surf Minor Chord A-Surf Minor Chord A, C-Surf, F A, C-Surf, F यह होगे हमार A-Surf Minor Chord